नमस्कार, मैं शिवानी और आप देख रहे हैं हमारे साथ ek news24। जब से Pawan Singh, भोजपुरी के पावर स्टार Pawan Singh काराकाट लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ने का फैसला लिए हैं, तब से काराकाट लोकसभा सीट में घमासान मचा हुआ है। चर्चा का बाजार काफी गर्म है। गर्म इसलिए है क्योंकि Pawan Singh एक तो भाजपा के खिलाफ खड़े हैं, ऐसा वो दिखाने की कोशिश बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, लेकिन भाजपा ये साफ-साफ मान चुकी है कि Pawan Singh के बीजेपी यानी भाजपा यानी एनडीए के खिलाफ खड़ी है, क्योंकि एनडीए की तरफ से upendrakushwaha काराकाट लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ने को तैयार है। ऐसे में आपको बता दें कि चर्चा का बाजार इसलिए भी गर्म है क्योंकि Pawan Singh अभिनेता है, लेकिन आपको जैसा कि बता दें कि Pawan Singh आसनसोल से टिकट जब BJP ने उन्हें दिया था तब उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। कारण इस कदर बाजार में आया था, चर्चा इस कदर हो रही थी कि Pawan Singh पर अश्लील गाने गाने का आरोप लगा था, इसलिए जनता उन्हें स्वीकार नहीं करेगी, इसलिए वो टिकट भी लौटा दिए हैं। कई आरोप प्रत्यारोप लगे थे उस दौरान। लेकिन आपको बता दें कि BJP ने ही Pawan Singh को आसनसोल से टिकट दिया था, लेकिन उस वक्त बीजेपी के कोई भी नेता हो, चाहे कार्यकर्ता हो, चाहे एमएलसी कोई भी हो, किन्हीं किन्हीं ने भी Pawan Singh के खिलाफ एक शब्द तक नहीं बोला। अब जैसे ही Pawan Singh काराकाट लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है, ऐलान कर दिया है, तब से चर्चा का बाजार गर्म है। एक तरफ अगर आपको बताएं तो Pawan Singh बीजेपी के खिलाफ बोलने से लगातार बच रहे हैं, यहां तक पीएम मोदी के खिलाफ एक शब्द भी नहीं बोल रहे हैं, हालांकि बड़ाई करते नजर आ रहे हैं Pawan Singh, लेकिन अगर आप देखेंगे तो धरातल पर और जहां से काराकाट लोकसभा सीट से निर्दलीय तौर पर Pawan Singh लड़ने की घोषणा कर दिए हैं, वहां से लगातार Pawan Singh को घेरा जा रहा है। इन, इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं कि Pawan Singh अश्लील गाने गाते हैं और ऐसे नेता यानी कि अभिनेता नेता नहीं बन सकते हैं। यहां तक आपको बता दें कि Pawan Singh ने एक निजी इंटरव्यू में कहा था कि वो अश्लील गाने नहीं गाते, हालांकि जो लोग ऐसा बोल रहे हैं वो इसे सरासर इनकार करते हैं, लेकिन गा, लोक गायक यानी कि Pawan Singh जो है वो एक लोक गायक है, यानी उन्होंने जितने भी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री से तमाम गाने रिलीज करवाए हैं उससे कई ज्यादा उन्होंने लोक गाना यानी कि लोगों के लिए भक्ति गीत गाए हैं, पेश किए हैं। ये बात Pawan Singh ने साफ तौर पर कहा। उन्होंने कहा है कि छठी मैया का गीत हो, दुर्गा माता का गीत हो या शिव जी के गीत हो, इन तमाम गीतों को उन्होंने लोगों के बीच पेश किया है। ऐसे में बच्चे बच्चे, बूढ़े बुजुर्ग तक उन्हें इस बात को लेकर जानते हैं कि Pawan Singh क्या है। ये बात Pawan Singh ने एक निजी इंटरव्यू में कहा, जैसा कि मैंने भी आपको पहले बता चुकी हूं। आपको ये भी बताते चलते हैं कि Pawan Singh को इन तमाम मामलों को लेकर ये भी सवाल जनता उठा रही है कि जब आसनसोल से Pawan Singh चुनाव लड़ने के लिए तैयार हुए थे, लेकिन बाद में उन्होंने इनकार कर दिया, वो अलग मसला है, लेकिन तब बीजेपी एक शब्द नहीं बोल रही थी जब विपक्ष उन पर यह आरोप लगा रही थी अश्लील गानों को लेकर। अब भाजपा के जब खिलाफ ऑपोजिट में खड़े हो रहे हैं निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर Pawan Singh, तो भाजपा इस कदर का इल्जाम लगाते हुए नजर आ रही है Pawan Singh पर। हालांकि Pawan Singh अब जनसंपर्क के लिए मैदान में उतर चुके हैं, लगातार जनसभा संबोधित भी कर रहे हैं, जनसंपर्क भी कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं। ऐसे में एक बयान जो है वो काफी चर्चा में बना हुआ है। चलिए आपको विस्तार से आगे बताते हैं। जी हां, आपको बता दें कि पूर्णिया लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी pappu yadav Pawan Singh के सपोर्ट में आ खड़े उतरे हैं। जी हां, आपको बता देते हैं कि pappu yadav ने कहा है कि Pawan Singh उनके छोटे भाई हैं। यहां तक उन्होंने कहा है कि अगर Pawan Singh BJP के खिलाफ खड़े हैं, निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर खड़े हैं, तो इसलिए बीजेपी एमएलसी उन्हें गाली देने का काम कर रही है। जी हां, ये बात pappu yadav ने कहा है। उन्होंने ये भी कहा है कि Pawan Singh का मोह अगर भंग हो गया है भाजपा से तो pappu yadav खुद, जी हां, खुद अपने कार्यकर्ताओं के साथ Pawan Singh के सपोर्ट में खड़े होंगे। काराकाट लोकसभा सीट पर pappu yadav जनसैलाब ला सकते हैं, जनसंपर्क करेंगे भारी मात्रा में ताकि Pawan Singh जीत सके। जी हां, ये बात pappu yadav ने खुद कहा है। यहां तक आपको बता दें कि भाजपा एमएलसी जीवन कुमार ने pappu yadav को लेकर भी कहा था, पिछले कई वीडियोस में आप इस मामले को लेकर मैंने जिक्र किया है, लेकिन इस वक्त आपको बताएं तो जीवन कुमार ने Pawan Singh को लेकर जिस कदर से बयान दिया है वो भी काफी चर्चा में बना हुआ है। जीवन कुमार ने कहा है कि Pawan Singh एक अश्लील गाना पेश करते हैं और कहीं ना कहीं ये समाज को गंदा करने का काम किए हैं। ये बात जैसे ही जीवन कुमार का सामने आया वैसे ही काफी घमासान मचा हुआ है। आपको याद होगा कि मनोज तिवारी ने pappu yadav को, माफ कीजिएगा, Pawan Singh को लेकर ये बात कहा था कि मनोज तिवारी जाएंगे, खुद मिलेंगे Pawan Singh से और ये बात रखेंगे कि Pawan Singh मान जाए। हालांकि इस पर अब फुल स्टॉप लग चुका है, लेकिन pappu yadav जिस कदर बड़ा ऐलान कर दिए हैं कि वो अब Pawan Singh के सपोर्ट में उतरेंगे, यानी कि अब Pawan Singh के सपोर्ट में pappu yadav जैसे ही मैदान में आएंगे तो pappu yadav के वोटर समर्थन अब Pawan Singh की तरफ जा सकते हैं। ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी काराकाट लोकसभा सीट को लेकर। जिस कदर से Pawan Singh अब पूरे तरीके से कमर कस लिए हैं कि चुनाव यहीं से लड़ना है, कोई कुछ भी कहे कोई कुछ भी बोले कोई फर्क नहीं पड़ता। हालांकि आपको बता दें कि जीवन कुमार ने एक और बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि आरजेडी के एजेंट बने हुए हैं कौन? Pawan Singh. ये बात जीवन कुमार ने कहा था, जिसके बाद से लगातार इस पर अपने स्पष्टीकरण देते हुए Pawan Singh बोल रहे हैं कि जिनको जो कहना है वो कहे, जनता मुझे स्वीकार की है, जनता मुझे मानती है और जनता के हित में ही हम खड़े हैं। ऐसे में Pawan Singh को लेकर pappu yadav का जो बयान आया है वो तो सुर्खियों में बना हुआ है। क्या आपको लगता है कि pappu yadav सही मायने में छोटे भाई मानते Pawan Singh को और उनके लिए खड़े होंगे? क्योंकि उन्होंने ये भी जिक्र कर दिया है कि अगर BJP से यानी भाजपा से Pawan Singh का मोह भंग हो गया है और उन्हें आंख दिखाकर जिस कदर वो खड़े हैं निर्दलीय चुनाव में, वो देखने की बात होती है और इसलिए भाजपा उन्हें गाली भी दे रही है, अश्लील बातें भी कर रही है कि करते हैं, लेकिन पहले ये जो बातें थी वो नहीं आती थी Pawan Singh को लेकर। pappu yadav जिस कदर सपोर्ट में उतरे हैं, इस पर आपकी क्या विचार है? आप हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो को आप हमारे यूट्यूब चैनल ek news24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट तो जरूर कीजिएगा। फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।